तो इस question में भी हमको coordinate equation के roots निकाल लें factorization से पर आप इसमें ध्यान से देखो factorization के अपनको जरूरती नहीं जो आप इसको open करोगे ना तो यह हो जाएगा ab x square minus a square minus a square x minus b square x plus ab is it equals to zero इसमेंसे हम ax common ले लेंगे तो यहां बचेगा bx minus a यहां से भी हम minus का b common ले लेंगे तो यहां भी बचेगा bx minus a is equal to zero हो जाएगा bx minus a अपन दोनों मैंसे common ले लेंगे तो यहां बचेगा ax minus b is equal to zero यहां पर x की दो value आजाएगी एक value आजाएगी a upon b और एक value आजाएगी b upon a ठीक है simply अब अपन क्या करेंगे यह जो values हैं चेक करने के लिए यह a upon b और b upon a इसमें put करके देखेंगे एक एक करके तो अगर answer zero आये तो हमारा answer सही है वरना फिर गलत है